हेलो दोस्तों, फिर से स्वागत है मेरा चैनल पे। मेरा चैनल का नाम है ELECTRONICS INDIA। मैं लोटन फिर लेके आया हूँ एक नया वीडियो। देख सकते हैं हमारे पास एलजी कंपनी का 21, सॉरी दोस्तों 29 इंच का एक टीवी लेके आया हूँ। इस टीवी का प्रॉब्लम देखूंगा, सॉल्यूशन करके भी बताऊंगा। तब तक हमारा वीडियो लास्ट तक देखते रहिए। और मेरा चैनल पे जो नया दोस्त है उसको कहूँगा मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, ये जो LG TV 29 inch का जो एलजी टीवी लेके आया हूँ, इस टीवी का प्रॉब्लम क्या है वो पहले देख लेते हैं। दोस्तों, जब मेरे पास ये टीवी आया था, ये टीवी का जो ईएसटी था वो ईएसटी स्पार्किंग कर रहा था और इसीलिए ही कस्टमर मेरे पास लेके आया। उसके बाद मेरे, मैंने नया वाला एक ईएसटी लगाया। नया वाला ईएसटी लगाने के बाद भी हमारा कुछ प्रॉब्लम रह गया है, वो दिखाने के लिए कोशिश करता हूँ। ठीक है, मैं टीवी को पावर दे देता हूँ। पावर देने के बाद जो हमारा पावर इंडिकेटर होता है, पावर इंडिकेटर जल जाता है। जलने के बाद स्टैंड बाई से रिलीज भी हो जाता है। और रिलीज होने के बाद हमारा टीवी पे पिक्चर देखिए दोस्तों, देखिए हमारा टीवी पे पिक्चर तो आ गया है पिक्चर, लेकिन कुछ ड्रीम सा पिक्चर है, हल्का सा लाइट है और हमारे टीवी पे जो ग्लो होना चाहिए वो ग्लो तो नहीं है। उसके बाद भी एक चीज़ दिखा देता हूँ। जब मैं टीवी का मेनू दबाता हूँ, टीवी का रिमोट से मेनू दबाता हूँ, तो मेनू देखिए अंदर में घुस गया है। और जो हमारा ग्राफिक्स का, जो हमारा मेनू का लोगो का जो, अ, मेन इनपुट होता है, जो हमारा एक, अ, जो साउंड होता है या केबल होता है या पिक्चर होता है, जो भी होता है, वो वाला सिस्टम अंदर में ही रह गया है। और जब मैं चैनल का जो लोगो है, लोगो को चेंज करता हूँ, देखिए ये वाला भी लिखा भी अंदर में है और हमारा लोगो नहीं दिख रहा है, कहीं भी हमारा चैनल का लोगो नहीं दिख रहा है। मतलब क्या हुआ, हमारा टीवी का जो पिक्चर है वो पिक्चर हमारा लेफ्ट एंड राइट, जो हमारा HORIZONTAL LENGTH कहा जाता है, HORIZONTAL LENGTH पे हमारा पिक्चर बड़ा हो गया है। ठीक है दोस्तों, मैं टीवी को घुमा लेता हूँ। घुमाने के बाद दिखाता हूँ कहाँ पे प्रॉब्लम था और मैंने क्या किया और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या करना चाहिए। ठीक है, मैं टीवी को पहले घुमा लेता हूँ। दोस्तों, मैंने टीवी को घुमा चुका हूँ। ये रहा हमारा 29 इंच का हमारा ट्यूब और ये रहा योक कॉइल, ये रहा बेस पीसीबी, ये रहा मेन पीसीबी। दोस्तों, आज का जो प्रॉब्लम है, जो लेंथ का प्रॉब्लम है, जो HORIZONTAL LENGTH बढ़ गया है, वो वाला प्रॉब्लम हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन से होता है, जो हमारा मेन पीसीबी का ही प्रॉब्लम है। और जो धुआं सा जो पिक्चर है, धुआं सा सॉरी, जो हमारा डीम लाइट जो आ रहा है, लाइट कम हो गया है, वो वाला प्रॉब्लम हमारा आ रहा है हमारा मेन पीसीबी के साथ बेस पीसीबी, बेस पीसीबी पर। क्योंकि क्या होता है, हमारा जो ईएसटी सेक्शन है, ईएसटी सेक्शन से एक वोल्टेज निकलता है 200 वोल्ट, जो 200 वोल्ट आके हमारा आरजीबी को कंट्रोल करता है या हमारा जी टू को कंट्रोल होता है या हमारा जो फोकस को कंट्रोल करता है। वो वाला जो पॉइंट है वो फोकस का भी वोल्टेज लो हो जाएगा या स्क्रीन का लो हो जाएगा या हमारा आरजीबी का कॉन्ट्रास्ट लो हो जाएगा तो हमारा पिक्चर डिम दिखेगा। इसीलिए हमारा जो ईएसटी था, पुराना वाला ईएसटी को मैंने चेंज करके एक नया वाला ईएसटी लगाया था, क्योंकि ये जो हमारा ईएसटी था, ये ईएसटी का जो वायर था, वायर हमारा स्पार्किंग कर रहा था। कोई टेक्नीशियन ने इसको ब्लैक टिप से या सेलो टिप से जुड़ा हुआ है और ये भी अभी तक स्पार्किंग कर रहा था, इसीलिए टीवी हमारे पास आया था। लेकिन उसके बाद मैंने जब नया वाला ईएसटी लगाया, दोस्तों इसका नंबर देखिए, नंबर उड़ गया है। मैंने जब इसको सर्च किया, गूगल पे सर्च किया या इसको LG 29 inch का जो एलजी का टीवी बताया तो हमारा गूगल में दिया हमारा एक ईएसटी नंबर, वो ईएसटी नंबर भी बता देता हूँ, क्योंकि इसका जो कॉयल है, ये कॉयल हमारा एक ईएसटी से मैच करता है six zero zero six N के साथ। ये वाला ईएसटी जो कॉयल है, कॉयल मैच करता है, लेकिन सिक्स एन जो six zero zero six N जो होता है वो वाला ईएसटी हमारा छोटा है, वो हमारा ट्वेंटी वन इंच तक सही है, वो फिर फोर्टीन इंच पे रखता है, फिफ्टीन इंच पे भी रखता है और ट्वेंटी वन इंच पे भी लगता है। लेकिन क्या हुआ, हमारा जो ट्वेंटी नाइन इंच का जो हाई सिंक का हाई वोल्टेज देना चाहिए, तो वो वाला कॉयल लगाने के बाद हमारा लेंथ और हाइट जो भी हो और वोल्टेज जो हो, वो वोल्टेज मैचिंग नहीं कर पाता और कुछ दिन के बाद हमारा वो वाला ई एस टी बास्ट हो जाएगा। इसीलिए ही सेम वाला ई एस टी मैंने मार्केट से ढूंढ के लेके आया और लेने लेके आने के बाद इसको कनेक्ट किया तो हमारा जो प्रॉब्लम था स्पार्किंग का वो वाला तो प्रॉब्लम सॉल्व हो गया है, लेकिन जो हमारा हाइट वाला, सॉरी दोस्तों लेंथ वाला जो प्रॉब्लम रह गया है वो प्रॉब्लम को आज दिखाऊंगा कहाँ से हो रहा है। दोस्तों इसका जो ईएसटी का नंबर दिखाने की कोशिश करता हूँ आप लोगों को, शायद दिखेगा। ये देखिए, मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। Six one seven four V five zero zero three L ये वाला ई एस टी इस पे लगता है। और इसको मैंने मार्केट से ढूंढ के लेके आने के बाद, लगाने के बाद हमारा पिक्चर चालू हो गया है, लेकिन इसका जो लेंथ का प्रॉब्लम वो रह गया है। और लेंथ कहाँ से कंट्रोल होता है, एक तो हमारा हॉरिजॉन्टल सेक्शन से कंट्रोल होता है, जो लेंथ हॉरिजॉन्टल सेक्शन पे जो बूस्ट पीएफ लगा रहता है वो बूस्ट पीएफ कंट्रोल करता है हमारा ये वाला लेंथ को, लेंथ जो हॉरिजॉन्टल लेंथ होता है।
दोस्तों हमारा जो ये 200 सॉरी दोस्तों 2000 वोल्ट का जो पीएफ लगा रहता है, ये हमारा लेंथ को हाई लो करता है। उसके साथ जो 400 वोल्ट एंड 600 वोल्ट पीएफ लगाया हुआ है और उसके साथ एक ट्रांजिस्टर भी लगाया हुआ है जो माइक्रो प्रोसेसर से हमारा कंट्रोल का किया जाता है, वो वाला प्रॉब्लम भी हो सकता है। लेकिन एक चीज़ देख लीजिए, मेरा जो प्रॉब्लम मैंने ढूंढ, इस प्रॉब्लम को मैंने ढूंढ के निकाला तो मुझे पता चला। मैंने जब टीवी को पावर दिया, पावर देने के बाद हमारा टीवी स्टार्टिंग हो गया। स्टार्टिंग हो जाने के बाद, स्टार्टिंग हो जाने के बाद जो हमारा मेन वोल्टेज होता है वो वोल्टेज को चेक करेंगे, जो हमारा मेन पावर सेक्शन से निकल के आता है ये वाला पॉइंट पे। सॉरी दोस्तों, ये माइनस है, ये पॉजिटिव है। पॉजिटिव पे हमारा 113 वोल्ट, ये वोल्टेज सही है। उसके बाद हमारा दूसरा वोल्टेज होता है वो भी चेक कर लेते हैं, इस वाला पॉइंट पे होगा, देखिए 11 वोल्ट 17 वोल्ट। और उसके बाद और एक वोल्टेज होता है, इनपुट हुआ, और सॉरी दोस्तों ये ये वाला पॉइंट पे, ये वाला पॉइंट पे 13 वोल्ट और एक वोल्टेज होता है वो भी चेक कर लेते हैं, इस दूसरा वाला पॉइंट पे ये वाला रेगुलेटर का वोल्टेज होता है जो 5 वोल्ट बनाता है। मतलब हमारा पावर सेक्शन का सभी वोल्टेज ओके है। उसके बाद जो हमारा हाई बूस्टिंग का पॉइंट पे दिखा देखेंगे, जो मैंने ई लगाया, ई ऑन होने के बाद हमारा इस पे चार वोल्टेज बनता है। जो क्या क्या चार वोल्टेज वो देखने के लिए मैं ई पे चला जाता हूँ। पहला तो हमारे हीटर का वोल्टेज बनता है, दूसरा हमारा 28 वोल्ट वो मिस कनेक्शन है 28 वोल्ट, 28 वोल्ट पे चेक कर लेते हैं, 28 वोल्ट है, 27 वोल्ट बता रहा है, 26 पे, सॉरी दोस्तों 28 वोल्ट वो भी आ गया है। उसके बाद दोस्तों हमारा मिलता है 200 वोल्ट। 200 वोल्ट हमारा टीवी स्टार्टिंग होने के बाद ई एक्स टी कॉयल, सॉरी दोस्तों योक कॉयल लगाने के बाद हमारा इस पे हाई बूस्टिंग वोल्टेज तैयार होना शुरू कर देता है, जो 200 वोल्ट बताया जाता है, लेकिन इस पे दिखा रहा है 164। मतलब हमारा वोल्टेज आरजीबी का जो वोल्टेज है वो आरजीबी का वोल्टेज लो है। उसके बाद देखेंगे हमारा एक चौदह वोल्ट बनता है जो वर्टिकल आईसी को सप्लाई दिया जाता है पॉजिटिव पे, और फोर्टी चौदह वोल्ट माइनस भी एक बनता है जो वर्टिकल आईसी को सप्लाई दिया जाता है। हमारा वर्टिकल आईसी को सप्लाई देने के लिए हमारा दोनों वोल्टेज तैयार हो रहा है। मतलब क्या हुआ, हमारा ई एस टी रनिंग है, ई एस टी रनिंग होने के बाद चार पाँच वोल्टेज तैयार भी हो जाता है, लेकिन जो 200 वोल्ट बताया जाता है वो 200 वोल्ट लो है। और जो जो ई एस टी पे जो हमारा हाई बूस्टिंग का जो वोल्टेज होता है वो वोल्टेज भी लो हो गया है, क्योंकि ये जो बूस्टिंग जो पीएफ दिया गया है ये बूस्टिंग पीएफ हमारा लो है, क्योंकि ये बूस्टिंग पीएफ को ज़्यादा वैल्यू हो गया है, इसीलिए बूस्टिंग लो कर रहा है। ये बूस्टिंग जब तक हाई नहीं करेगा तो पिक्चर का पिक्चर का कॉन्ट्रास्ट भी जो डिम पिक्चर आ रहा है वो वाला प्रॉब्लम भी सॉल्व नहीं होगा। और आरजीबी का की आरजीबी का जो वोल्टेज है 200 वोल्ट वो भी सही तरीके से नहीं आएगा। मैं 200 वोल्ट को फिर से एक बार चेक करता हूँ बेस पीसीबी पे। ये बेस पीसीबी पे 200 वोल्ट का देखिए 163 बता रहा है। मतलब क्या हुआ, हमारा हाई बूस्टिंग जो जितना बनना चाहिए वो उतना बन, नहीं बन रहा है। मैं क्या करूँगा, ए पी एफ को मैंने ओपन करूँगा, ओपन करके देखूँगा, क्योंकि ये जो मुझसे पहले जो टेक्नीशियन काम किया था वो ऐसे वाला काम किया, क्योंकि ये ई एस टी पे कभी भी ऐसे पट्टी लगा के काम नहीं चलता है, लेकिन फिर भी ये पट्टी लगा के काम किया है, मतलब हॉरिजॉन्टल सेक्शन पे भी वो कुछ गड़बड़ी किया है, इसीलिए ही पिक्चर ज़्यादा बड़ा हो गया है। ठीक है, मैं ये बूस्ट पीएफ को खोल के देखूंगा और खोलने के बाद इसका वैल्यू भी चेक करूंगा। ठीक है, मैं बूस्ट पीएफ को खोल लेता हूँ। दोस्तों मैंने बूस्ट पीएफ को इससे कनेक्ट ओपन कर चुका हूँ। ओपन करने के बाद दिखाता हूँ इसका वैल्यू क्या था। दोस्तों इसका वैल्यू बता रहा है 223, 2000 वोल्ट, मतलब है 223 223 बता रहा है। लेकिन दोस्तों हमारा जो अल्ट्रासिम टीवी होता है उसका बूस्ट पीएफ इसके ए नंबर का नहीं होता है। इसका जो बूस्ट पीएफ होता है वो ए वाला बूस्ट पीएफ होता है। देखिए 123 जे इस पे लगाया हुआ था 223 जे, मतलब 100 वैल्यू हाई है, इसीलिए ये वाला बूस्ट पीएफ को मैं कनेक्ट करूंगा। ये नया वाला पीएफ है, इसको कनेक्ट करने के बाद देखूंगा हमारा जो प्रॉब्लम था वो प्रॉब्लम सॉल्व हुआ कि नहीं। ठीक है, मैं ये बूस्ट पीएफ को कनेक्ट कर लेता हूँ। दोस्तों मैंने बूस्ट पीएफ को कनेक्ट कर चुका हूँ और कनेक्ट करने के बाद ये रहा हमारा 223 वोल्ट 223 जे जो पीएफ लगाया हुआ था उसको चेंज करके मैंने 123 जे का पीएफ लगा चुका हूँ। और लगाने के बाद फिर से टीवी को पावर दूंगा और पावर दे दिया और पावर देने के बाद हमारा टीवी स्टार्टिंग हो चुका है। और टीवी स्टार्टिंग होने के बाद जो हमारा 200 वोल्ट हमारा लो हो गया था वो वाला वोल्टेज को चेक करेंगे, क्योंकि ये पीएफ हमारा जो वैल्यू लगाया इस पे हमारा बूस्टिंग ज़्यादा करेगा तो हमारा इस पे भी वोल्टेज बढ़ना चाहिए। देखिए 200 वन बता रहा है और 241 बता रहा है, मतलब हमारा टीवी स्क्रीन पे चले जाएंगे। टीवी स्क्रीन पे भी देखिए हमारा लोगो अंदर में आ चुका है। और एक चीज़ देखेंगे, मैं टीवी को घुमा लेता हूँ, घुमाने के बाद ही पता चलेगा कहाँ पे प्रॉब्लम हो रहा था, वो जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हुआ कि नहीं। दोस्तों मैंने टीवी को आगे से घुमा चुका हूँ और घुमाने के बाद टीवी को फिर से पावर दे देते हैं। पावर इंडिकेटर ऑन है, ऑन होने के बाद हमारा टीवी भी स्टार्टिंग हो चुका है। और स्टार्टिंग होने के बाद हमारा पिक्चर कैसे आ रहा है वो देख लेंगे, क्योंकि हमारा जो मेनू का लोगो था, मेनू का लोगो हमारा अंदर में घुस गया था या हमारे चैनल का लोगो अंदर में घुस गया था, ठीक है। मतलब दोस्तों ये जो पिक्चर दिख रहा है वो अप साइड पे हमारा टू इंच तक हमारा शॉर्टेज है, नीचे तक हमारा टू इंच तक शॉर्टेज है। वो हमारा वर्टिकल सेक्शन पे हाइट को बढ़ा देंगे तो सर्विस मोड पे वो सही हो जाएगा। उससे पहले क्या करेंगे, ये जो मेनू का लोगो है, देखिए ये जो मेनू का लोगो है, मेनू का लोगो अंदर में घुस गया था, वो वाला प्रॉब्लम पूरी तरह से सॉल्व कर चुका हूँ, क्योंकि ये पिक्चर हमारा अंदर में घुस गया था और पिक्चर का जो ग्लो था वो ग्लो हमारा घट गया था, इसीलिए ही वो हमारा बुश पी एफ को मैंने चेंज करके बुश पी एफ को नया वाला लगा चुका हूँ। और लगाने के बाद, लगाने के बाद हमारा पिक्चर का जो लोगो है जो वो अंदर में घुस गया है और, और हमारा पिक्चर भी सही हो गया है। इसके, इसके जो हाइट का प्रॉब्लम है वो हाइट को भी चेक कर लेते हैं। दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है अप डाउन का जो पिक्चर का शॉर्टेज का प्रॉब्लम है, वो वाला प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप लोगों को क्या करना है, मेनू रिमोट का जो मेनू का बटन है या और हमारा जो पैनल का मेनू का बटन है वो दोनों को एक साथ दबाने से हमारा ये वाला लिस्ट सर्विस मोड का लिस्ट ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद ये मेनू वाला जो बटन है एक बार दो चार बार दबाने से हमारा जो लिस्ट चाहिए वो वाला लिस्ट पे चला जाएंगे, जो वर्टिकल सिस्टम पे, वर्टिकल सिस्टम और हॉरिजॉन्टल सेक्शन पे चला जाएंगे। चले जाने के बाद इसको बढ़ाने की कोशिश करेंगे। ये देखिए हमारे vertical liner liner up down कर रहा है। ये देखिए पिक्चर बड़ा कर रहा हूँ, ये देखिए पूरी तरह से बड़ा हो गया है। मतलब ये चौदह नंबर जो हमारा पॉइंट है, ये पॉइंट पे हमारे आके ये सही जो परसेंटेज है, परसेंटेज को बढ़ा देने से हमारा सिस्टम का वर्टिकल जो पिक्चर हाई लो हो गया था, पिक्चर शॉर्टेज हो गया था, वो बड़ा प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। और ठीक है दोस्तों, इसको सेव करने के लिए ये ओके जो ओके जो बटन है, ओके दबाने से ये सेव हो जाएगा। देखिए ये सेव हो गया, स्टोर हो गया। स्टोर हो जाने के बाद इसको पावर दबा के इसको बाहर निकालना है, नहीं तो ये वो लोगो कुछ देर तक ऑन रह जाएगा। ठीक है, मैं फिर से टीवी को ऑन कर देता हूँ। ऑन करने के बाद देखेंगे हमारा पिक्चर का जो अप डाउन का लेंथ जो शॉर्टेज हो गया था वो वाला प्रॉब्लम भी सॉल्व हुआ कि नहीं।
ये देखिए हमारा अप डाउन का पिक्चर भी शॉर्टेज हो गया है, लेफ्ट राइट का पिक्चर भी सही हो गया है। मतलब दोस्तों आज का जो प्रॉब्लम था वो हमारा लेंथ और हाइट का प्रॉब्लम का लिए प्रॉब्लम था। वो लेंथ हाइट को मैंने सही कर दिया, हॉरिजॉन्टल लेंथ को भी सही कर दिया और वर्टिकल हाइट को भी सही कर दिया और हमारा टीवी का पिक्चर भी सही हो गया है। ठीक है दोस्तों, इसी तरह का नया नया वीडियो मिलने के लिए मेरा चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को दबा देना, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना। जब भी मैं नया नया वीडियो लेकर आऊँगा आप लोगों को मिलते रहेंगे। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए दोस्तों गुड बाय।